मारे पतरकार सांथी जो अपने जान जोकिम में डाल कर अंदुरीनी छेतरों में जाकर ख़बर लाते हैं मीडिया कर्मी सुरक्षा कानून के दायरे में लाया गया है उनकी सिकायत के लिए भी एक समीती बनी है जिसको बहुत अधिकार संपन बनाया गया है तो प्रदेश इस तरह के होगा राज में और दिल्ली में करके विभिन कंगठनों से चर्चा करके इसका प्रारूप बनाया गया और उसके बाद विद्धुक के रूप दिया गया और इसे राजे पास से अनुति लेकर विधान सभा में प्रस्तूत किया गया और आज वो पारित हुआ है आज उधान सभा के लिए अतिहासिक दिया ना पुरी चत्तिजगर के लिए अतिहासिक और हमारे पत्रकार सांथियों के लिए बहुत ही अश्मरनी दिन रहा है क्योंकि आज चत्तिजगर मीडिया कर्मी सुरक्षा विधेयक न केवल प्रस्तूत हुआ बलकि पारित भी हुआ है हमारे पत्रकार सांथि जो अपने जान जोकिम में डालकर अंदुरुनी छेतरों में जाकर ख़बर लाते हैं बहुं सारे ऐसे लेख भी लिखते हैं जिससे उनको उनके परवार के लोगों को ख़त्रा वड़ चाता है साथ ही जनहानी साथ धनहानी की भी संभाना बन जाती है ऐसे में जितने भी हमारे पत्रकार हैं चाहे वो electronic media को हो चाहे print media को हो चाहे portal के हो सभी साथियों के जो आफिस में जो काम करते हैं वो भी और जो गाउँ में काम करते हैं उनके लिए भी ना कि एला अध्मानिता पत्र जारी करने का बलकि उसे रेजिट्रिशन कराने के जिसको अध्मानिता पत्र नहीं है और कोई प्रेस यदि कहता है कि ये हमारे साथ में हैं और जो लगातार उसमें 6 मेने कंदर में 3 लेख लिके हूं या इस्टोरिक की हो। ऐसे लोग हैं जिसको इस सुरक्षा, मीडिया कर्मी सुरक्षा कानून के धायरे में लाया गया है त्याकि पत्रकारों के सुरक्षा हो सके। जिसको बहुत अधकार संपन बनाया गया है जो प्रदेश इसतर होगा और उसमें पत्रकार भी होंगे उसमें अधकारी गण भी होंगे तो वो सब मिलक इच्छाय लोगों की समिती बनेगी जिसके माध्यम से उसे सुनवाई की जा सकेगी और आवशक निर्देश भी दे प्रावधान है यदि उसे संतुष में होते तो अपील की भी प्रावधान रखा गया है लेकिन यदि कोई गलत सिकायत करता है तो उसके भी उसमें दंड के प्रावधान रखे गया है तो इस प्रकार से देश में इसकी चर्चा भी थी प्रदेश में इसके बहुत दिनों से प्रतिक्षा थी मैं इस अवसर पर जश्टिस अप्ताब आलम जी सुप्रिम कोड के सेवन रित नयदिस अप्ताब आलम जी के अध्यक्सता में एक प्रारूप समीती बनी थी जिसके सदस नयमुर्टी सेवन रित स्रीमुर्टी अंजना प्रकास जी उचितम नहले के प्रत्रकार आज हमारे बीच में नहीं हैं लली सूर्जन जी, स्रीप रकास दुबे जी, मेरे सलाकार रुचिर गर्ग जी, महाधिवक्ता, विदीवाग के प्रमुक्सची, पुलिस महानी दे सक, सभी इसके सदस्य थे और अनेक बैठकें राज में और दिल्ली में करके वि विभाग को सौंपा गया, विभाग ने लंबे विचार विमर्स करके इसको विधैक के रूप में विधैक के रूप दिया गया और इसे राज्य पाद से अन्मति लेकर विधान सभा में प्रस्तूत किया गया और आज वो पारित हुआ है, लेकिन दुर्भाग ये है कि लेकिन कुल मिला कि जो उनकी मंसा थी, अजय चंद्राकाजी बोलने खड़े भी हो गया लेकिन बाद में उसके साथियों ने विठा भी दिया, तो ये बहुत दुर्भाग जनक है कि ऐसे विधैक, जो मूल विधैक है और पहली बार चत्तिजगर की विधान समय प्रस्तूत हुआ है, तो विपाक्सी खाहतियों को भी इसमें अपने राय रखनी थी, जो नहीं हुआ ये बहुत दुर्भाग जनक है, अलाकि सरोनोती से इस विधैक को पारित किया गया.